आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार दूसरी और इसके दोरोपयोग भी हैं कई ऐसे किसे हम लोगों के सामने आ चुके हैं जो स्मार्ट फोन की वज़ा से हुए हैं ऐसा एक ताज़ा मामला राजधानी लखनव से सामने आया है जो है एक लड़के ने अपने मा की हत्या सर्फ इस बात पर कर दी कि उसकी मा उझे उसे पब जी गेम नहीं खेलने देती थी उसे गेम खेलने से मना करती थी वही संसनिक हेज पब जी हत्याकान में जाच और पूश्टाच के बाद कई पहलों खुल कर सामने आया है जोनकारी के मताबिक लड़के के मा की हत्या की साज़िस दस दिनों पहले ही कर लिया था और यूट्यूब की मदद से हत्यार चलाने का वीडियो देखा था वही ये मामला कोई सनट में नहीं बलकि सोची समझी शाजस के तहत किया गया जानकारी के मताबिक बेटे ने पिस्टल चुराने के लिए नकली चाभी भी बनवाई साथ यारोपी बेटे ने मापर पिचाई करने का भी आरोप लगाया है पुलिस से पूस्ताज में उसने ये कहा है कि उसकी माँ उसकी पिटाई करती थी बता दे कि पीजाई को तवाली के पंचम खेड़ा का यह पूरा मामला है जहाँ एक तरफ कोविड के मामले सामने आ रहे है तो आई लकड़ों में हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है पबजी गेम के लिए बेटा बना हैवान पबजी खेलने से रोकने पर अपने ही मा की लिजान हत्या के बाद तीन दिन तक शव को घर में चुपा कर रखा चोटी बहन को धमका कर दूसरे कमरे में बंद किया दुर्गंध आने पर बेटे ने पिता को दी हत्या की जुआनकारी लखनव में हैरान कर देने वाली एक घटा सामने आई है जहाँ पर एक बेटे ने मादर पबजी खेलने के लिए अपनी मा को मौत के घाट उतार दिया जहाँ बच्चे मा को पूरी दुनिया मानते हैं पूरा संसार मानते हैं इस बीच ऐसी घटना सामने आई है जहाँ पर एक बड़ा सवाल ये निशान खड़ा करता है बच्चों के मेंटल हेल्थ पर आखिर क्या वज़ा रही है सब पबजी खेलने की वज़ा से तो नहीं एक बच्चों अपने मा की हत्या कर देगा तमाम बच्चे हैं जिनकी माएं उन्हें गेम खेलने के लिए मना करती है और बच्चे मानते भी हैं लेकिन जिस तरह से संसनी केस घटना सामने आई है कि अपनी छोटी बहन को उसने दूसरे कमरे बे बंद कर दिया सर्फेस लिए कि वो घटना को छुपा सके और जब दुरगंद आया तब बेटे ने पिता को हत्या की जानकारी दी इतनी हिम्मत एक 16 साल के बच्चे में 10th क्लास वे पढ़ने वाले बच्चे में आ कहां से गया ये मामुली कोई मामला नहीं है जिसे मासानी से समझ रहे हैं मसले पर बच्चों के mental health और कहीं न कहीं हमारे परवरिश पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ नेहा अनन जुड़ चुकी है जो मनो वैग्यानिक है नाही दकील जी हमारे साथ जुड़ चुकी है जो समाजी कारे करता आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत है आज की चर्चा में नहा अनन जी जिस तरह से घटना सामने आई है किस तरह से आप इसको देखती है एक मनो वैग्यानिक होने के कारे एक अलामिंग घटना है जो कही ना कही इशारा कर रही है कि आखिर युवा और किशोर किस दिशा में बढ़ रहे हैं मेंटल हेल्थ इशूज किस हद तक एक दूसरे पैंडेमिक का रूप ले रहे हैं जहां पर इस हद तक एक बच्चा एक किशोर जा सकता है कि वो अपनी ही मा की हत्या कर दे तो कही न कहीं तो मुझे लगता है कि मानसिक रूप से अगर हम क्लियरली देखें विक्षिप्त नहीं है तो कोई बहुत हेल्थी स्टेट भी नहीं रही होगी वो कोकेन से कम नहीं है, स्मैक से कम नहीं है तो अब इसको अगर हम देखने कि ब्रेन में किस तरीके के चेंज़े आते हैं जो कि शायद दिखते नहीं है तो हम इस बात को शायद कई बार नजर अंदाज कर देते हैं कि चलो बच्चा है, फोन यूज कर रहा है, कुछ यूट्यूब पे देख रहा है बट इसमें पेरेंट्स को बहुत अर्ली स्टेज पे सुपरवाइस करने की जुरत है, देख रेक की जुरत है कि पेरेंट्स ध्यान रखें कि बच्चा कितनी देर और क्या यूज कर रहा है पब जी की अगर हम बात करें तो पिछले साल से कुछ समय पहले ये एक केस आया था जिसमें एक किशोर को पब जी खेलते-खेलते ही काडिया करेस्ट आ गया था, हार्ट अटैक हो गया था तो जब ब्रेन को ओवर स्टिमिलेशन मिल रहा है, डोपामीन अत्यदिक रिलीज हो जाता है खेलने से जिसको हम एक प्लेजर हॉर्मोन बोलते हैं और इसके कारण अगर वो रश ब्रेन में हो रहा है, शरीर में हो रहा है कि इसको हम नजर अंदाज ना करें और मेंटल हैल्थ इशूस को समझें कि एक्जाक्ली गेमिंग का एडिक्शन भी किसी नशे से कम तो नहीं है जी बिल्कुल, नाइद अकील जी किस तरह से इस घटना को आप देखती है, जो सरसे बच्चे से जब पूस्टाश की गई, उसके पिता ने उससे बार की तो बच्चों में कोई रिग्रेट नहीं है, बच्चे कोई रिग्रेट नहीं है अपनी मा के हत्या करने पर किस तरह स कि भी बहुत बड़ी गल्पी है, अगर हमारी आईटी मिनिस्ट्री की गल्पी है कि इस सारे गेम को वो कंट्रोल नहीं कर पा रही, बैं नहीं कर पा रही, तो उतनी ही लगभा पेरेंट की भी जिम्मेदारी आजकल है और गल्पियां, अगर आप देखें, आज हर घर में थार्ड स्टेंडर्ड के बच्चे के पास भी अपना पर्सनल मुबाइल है, ठीक है प्राबलम थी देश में कोविट की दो साल सारे बच्चों ने मुबाइल से ही पढ़ा लिखा, लेकिन आप पेरेंट्स हैं, आपका अपने बच्चों पर कंट्रोल कितना है, आज हो चाहे बड़े हों, आज पेस्बुक को लेके लीजे, आप बड़े अडिक्स है पूरी तरीकिसे उनको नीज में आती अगर एक हजार लाइक ना मिले तो, तो इससे पूरे देश को कैसे निकाला जाए, मुझे तो लगता है एक नई तरह की ठरपी की ज़रूरत है देश म कि लोगों को पहले मोटिवेट किया जाए और उनकी काउंसिलिंग की जाए कि वश्चे उभरिये, आपको अगर इंटर्नेट का इस्तिमाल करना तो कितनी देर करना है, आपको जरूरत कितनी देर की है, पेस्टुक पे क्या दिनवर्चिप के रहना है, गेम्स की साथ क्या दिनवर्चिप के रहना है, या फिर आप अपने जरूरत के हिसाब से इस्तिमाल करेंगे, तो दोनों ही चीज़े गलत है, हाला कि ये जो हुआ है लग्टाओं में, बच्चे ने किया है, ये बहुत दुख़द है, लेकिन ये पहला केस नहीं ये भारत का, इस्टे पहले के पार्ग होना चाहिए, जिस चीज़ की जिसनी जरूरत है, उसका इस्तिमाल भी उतने एकस्स किसी भी चीज़ की नुक्तान दे होती है, चाहे वो आज गेम हो, या फिर आईटी सेक्शन का बात ले लीजिए, कि जिस तरह से मोबाईल का उपयोग और योग दोनों हो रहा है तो दोनों चीज़ें गलत है, मेरा यही कहना है, बिल्कुल लाइद अकीली जिस तरह से आपने आईटी पे सवाल उठाया, मेरा भी यही सवाल है, कि जब पबजी बैन हो चुका है सालों पहले, तो किस तरीके से, आकिर वो कौन से सोफ्ट्वेर है, जो नहीं बैन किया जा सोफ्ट्वेर का इस्तेमाल किया जा रहा है, यह गेम बच्चे खेल रहे हैं, बैइ अपने सीमाओं का कोई वो नहीं, आज विजिकल यूग में पूरी दुनिया सेकंडों में सारी बात जान जाती है, तो आप की देश की सीमा के भीतर, या आज जो और भी केसे चल रहे हैं चाहे वो आज नुपुर के बयान को लेकर के या कुछ भी, यह माल लीजे हमारे देश के भीतर उसने बयान दिया, आप अपने घंच से हैंडल कर लेतें, लेकिन यह हमारा कंट्रोल नहीं है ना कि हमारी सीमा के अंदर ही हमारी चीजे रहें, क्योंकि सरकार ही आईटी का भ जो मुझे लगता है नौ दस साल के लगबग होगी, उसको भी तीन दिनों तक उस हत्या को छुपाने के लिए उसने मोटिवेट किया, और उस बच्ची ने भी हत्या छुपाया, किस तरह से देखती है अब इसको, यह नॉमल हत्या नहीं है, क्योंकि दस साल, नौ साल की जाओ, यदि नॉर्मल बच्चे होते हैं, तो उनमें जो इमोशन्स होते हैं, जो भाव होते हैं, वो एक रेगिलेटेड तरीके से, जिसको हम इमोशन रेगिलेशन बोलते हैं, उसमें डर भी होगा, उसमें गुसा भी होगा, लेकिन एक नॉर्मल उस पे होगा, इस केस में अगर हम इस लड़के की बात करें तो emotion regulation शायद नहीं रहा होगा बच्चे में क्योंकि जब emotions की कमी जिसको हम अपनी मनोविग्यानिक की भाशा में बोलते हैं मनोविग्यान की भाशा में अपाथी अपाथी का मतलब यह कि सामने वाला कितने पीडा में है उस emotions का बहुत जादा उजागर ना होना उस परिस्तिती में और उसने अपनी बहन पे भी उस समय उसको भी डराया धमकाया कि तुम अगर बताओगी तो मैं तुमारे साथ भी कुछ ऐसा करूँगा तो वो बच्ची डर के मारे कुछ बता नहीं पाई अब ये अचानक से नहीं होता है ऐसा इस बच्चे कहा ये भी जा रहा है कि बच्चा exams के result आये और उसमें fail हो गया था तो ये कुंठा कहीं न कहीं उस बच्चे के अंदर बहुत समय से रही होगी उसका एक identity formation का time बच्चों का जो किशोरा वस्ता जिसको हम बोलते हैं उसकी कहीं न कहीं identity crisis रही होगी बच्चे का adjustment issue मा के साथ था ही जो अमोमन इस अवस्ता में हमारे पास जो parents आते हैं यही complaints लेके आते हैं कि इस उम्र में adjustment parents के साथ नहीं होता है क्योंकि यह जो age होती है 15-16 साल की age होती है यह बच्चे इसमें बहुत जादा independence चाते हैं अपनी independence के आगे और space के आगे यह किसी को भी नहीं देखते हैं चाहे माता पिता क्यों नहीं हो अच्छा इसमें और भी पहलू यदि हम थोड़ा और शायद आगे देखना चाहें तो देख सकते हैं कि बच्चे की company कैसी थी कैसे लोगों के साथ रहता था कैसे दोस्तों के साथ उड़ता बैठता था सावधान इंडिया कई जगों पे मैंने यह भी पढ़ा कि यह बच्चा क्रिमिनल चीजों से बहुत ज्यादा इंफ्लूएंस था सावधान इंडिया और क्राइम पेट्रोल जैसी चीजें बहुत ज्यादा देखता था तो क्या कॉंटेंट वो बच्चा इस उम्र में कौन सा बच्चा किस किस कॉंटेंट की खुराक ले रहा है भी हम खाना खाते हैं तो हम न्यूट्रिशन ले रहें ब नहीं न कहीं इस बच्चे की अगर पूरी हिस्ट्री को हम हसेस करके देखेंगे तो यहां परस्नालिटी इशूज भी निकलेंगे हो सकता है इसमें ऑपोजिशनल डिफाइंड डिजॉडर हमें कैटेगरी रखते हैं जो बच्चा जब आठ साल का होता है तभी से यह पूल्स होते हैं रेगूलेशन्स होते हैं वो ऐसी चीजों को मानने से इनकार कर देते हैं बहुत जादा बड़ों से आर्ग्यूमेंट करना बहस बाजी करना गाली गलोज करना यह बहुत चोटी उम्र से दिख जाता है शुरुआत चोरी से भी हो सकती है घर में कई बार प पाऊंगे कि बहुत नॉर्मल पैरमीटर्स नहीं देखे जा रहे हैं इस केस में जिस तरह से जब पूछताच किया गया पुलिस के द्वारा तो जो लड़के के पिता है जो सेना में है वो घर है उन्होंने कहा कि मैं कोई सज़ा नहीं दिलवाना चाहता अपने बेटे को हल पालिक है पॉसको एक्ट के तुरूई एक्ट के तुरूई जो भी कारवाई होगी होगी पिता भी सज़ा नहीं दिलवाना चाहते है अपने बच्चे को किस तरह से देखते और कहीं न कहीं कितनी बड़ी जम्मेदारी प्रशासन की भी बनती है कि बच्चों के मेंटल हेल् के लिए कई मुहीम चलाया जाए नाही दकील जी शायद कुछ नीकी खरावी के कारण नाही दकील जी हमारे साथ नहीं जुड़ पारी है नहीं जी इस तरह से इस घटना को अंजाम दिया है आप पहले से ही कारे कर रही है विमेंस के लिए यहीं अगर बच्चों की बात किय जाए तो कितना एफेक्ट बच्चों पर माबाप के अपसी लडाई का पड़ता है कई बच्चे ऐसे होते हैं जो अपने पेरिंस की लडाई को देखकर बहुत अपसेट हो जाते हैं उन्हें मेंटल प्रॉब्लम होने लगती है तो हमारे गौर्मेंट को भी कितनी जरूरत ह कि किसी तरह की मुहीम चला जाए कि जिस तरह से तमाम तरह ब्लड डोनेट को ले करके मुहीम चलते हैं कैंसर को ले करके चलते हैं मेंटल हेल्थ के लिए भी इस तरह के स्विवर लगाया जाने चाहिए कि लोग मेंटल प्रॉब्लम को बताने से डरते हैं अभी लोग उसको बहुत बड़ी बिमारी समझते हैं कि लोग उन पे क्वेश्चिन खड़े करेंगे पॉइंट आउट करेंगे तो कितना इसको और उपन बनानी की जुरत है कि लोग मेंटल हेल्थ के बारे में भी उपन सबसे इंपोर्टेंट चीज वो जान पाएक उनके साथ ऐसी कोई प्रॉब्लम है कि आज भी हम जब कह रहें कि हम मार्स पे पहुंच गये हैं लेकिन मेंटल हेल्थ को पागलपन से जोड़ा जाता है यह एक टैबू है और कोई भी समाज में जब एक समय था जब हैचाईव मुहिम चलाई बहुत एडवर्टिस्मेंट के माधियम से मीडिया के माधियम से अवेर्नेस प्रोग्राम्स के माधियम से शिविरों के माधियम से यह बात घर-घर पहुंचाई गई तो आज हम कह सकते हैं कि HIV के बारे में सब को पता है लेकिन मेंटल हेल्थ अगर हम पैंड हेल्थ इशूज को लेकर के अगर हम नहीं समझेंगे इस बारे में तो ऐसी आए दिन घटनाएं और होती रहेंगी दूसरी चीज़ यहां पर बात आती है अभी भावंक होगी यानि कि पैरेंट्स की बात आती है तो बच्चा जिस परिवेश में पलता बढ़ता है जिस पर है कि मा मारती थी तो अगर तीन तरह के पेरेंटिंग स्टाइल होते हैं और अगर यहां पर बहुत अथारिटेरियन रही होगी यानि कि बिल्कुल पूरी तरीके से इंपोज करना आपनी बात को कि मैं बोलू उठो तो उठो मैं बैठो तो बैठो यदि ऐसी पैरेंटिंग रही होगी बच्पन से तो वो पेरेंटिंग किशोरा वस्था में बिल्कुल भी नहीं चल सकती है हमें जरूरत है डिमोक्रिटिक पेरेंटिंग स्टाइल की यानि कि कुछ बच्चे की और कुछ पेरेंट्स की कोई बीच का रास्ता बहुत कम्यूनिकेट करके यानि कि बात करके वार करने में चूकेगा नहीं और खास थार से आज कल की जो generation है वो दो बार भी नहीं सोचती है तो parents को या तो बचपन से parenting के बारे में जानना होगा पढ़ना होगा कि हर stage में हमें बच्चे के साथ किस तरह की parenting style देनी है और खास तोर से किशोरा वस्ता में हम बच्चों के साथ कैसे डील करें घर में तो बहुत जादा यदि हम किसी भी रसी के ओगांट बांगे खीचेंगे तो वो तूट जाएगी इस केस में भी कुछ ऐसा ही जो बच्चे का वरबैटम है लगता है कि बहुत जादा बच्चे में imposing parenting जो अपनी बात को थोब देना होता है वैसा कुछ रहा होगा और adjustment issues इस कारण रहे जी बिल्कुल नाही दकील जी किस तरह से देखती है आप सरकार को किस तरह से अप कदम उठाना चाहिए कि जिस तरह तमाम sauce favor लगाया जाते है mental health को भी ले करके aware किया जाए देखिए हमारे हम mental के मामले को ले करके लोगों के अंदर बड़ा भ्रम है यह हलका सा भी अगर कोई issue होता है जरूरी नहीं कि हर mental case 100% हो 80% हो किसी बच्चे में किसी चीज़ की थोड़ी सी भी कमी हो सकती है तो वो नाम लेने से सारे लोग पागल घोशित कर देते हैं उसको इवें परिवार में भी उसके साथ behavior बहुत गलत होता है सोचने की जरूरत है किसी भी बच्चे के मन में कोई भी बात बैख सकती है अगर parents हैं उनके दो बच्चे हैं और दोनों के बीच में प्यार का differences है माबाप से तो बच्चों के मन में बैख गया लेकिन वो parents उसको बहुत lightly लेते हैं किसी को एकदम सिर्वे कढ़ा देते हैं और किसी को एकदम ignore कर देते हैं तो ये सारी चीजें जब बच्चे के मन में आती तो ये बच्चपन नहीं ताउम्र उसके मन में बैठी रहती और वहीं के आपस में differences पैदा होते हैं वो कहां जाके react करेगा ये किसी को भी नहीं पता होता है लेकिन लोग समझ नहीं पाते हैं तो एक तो पैरेंटेज की बहुत बड़ी ज़रूरत है जो हलके में भारत में लिया जाता है अभी मैं चोटा सा बात आप लीजिए मैं तो बैठी हुई कलर को ले लीजिए काला कलर गोरा कर तो इसको लेकर के अगर दो सिस्टर भी हैं तो परिवार में हर जगा जहां बच्चा जाये किस को पड़ा किसको पड़ा अगर पादर ककलर का में तो यहीं लोग कोड करने लगते हैं अरे पादर पे बढ़ा है बच्ची के अंदर धीरे-धीरे सिठीड़ा पन आता है और वो बढ़ते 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 माबाप के साथ भाई बहनों के साथ बहुत बड़ा डिपरेंस हो जाता है और जो कभी बन नहीं पाता है लेकिन हम दूसी तरीके से उसको लेना शुरू कर देते हैं तो नमबर बन पेरेंस को अगर बच्चे पैदा किये हैं हमारे भारत में मा को इतना बड़ा दर्जा दे दिया तकि अरे मा की ममता मा की ममता ऐसा उठा दिया जाता है मा भी इनसान होती है मा भी अपने बच्चों के साथ दोहरा वेवार करती है किसी के साथ बहुत अच्छा वेवार करती है किसी को कम आगती है तो इससे भी बच्चे के मन में अथर पड़ता है तो पेरेंट्स को अगर बच्चे पैदा किये हैं कि इस तरह के गेम आखिज क्यों दो साल तो ऐसी बच्चे घर में बैठे रहे हैं और उनकी पढ़ने की आदत छूट गई है और अब जब स्कूल खुले हुए हैं दो साल के बाद तो बच्चों का दिमाग वहां लगना चाहिए कि गेम में लगना चाहिए कि इस तरह कि इतनी बड़ी कमी आप देखती हैं जो हमारा IT सेक्टर है कितनी बड़ी कमी उसकी आप देखती है कि अभी भी ये एक लौता केस नहीं है जब सामने आए हौला कि एक लौते केस को इतना हाइप नहीं देना चाहिए आज इस चर्चे पर हम सफिसली मुद्दा मुद्दा लेके बै रही है किस तरह कि गेम्स को अभी फी रोका नहीं गया रोक नहीं लगा गया है सिर्फ बाते कही है कि रोक लगा इया गया है बैंक कर दीया गया है अगि कहां से चूख है सेटियों में कि फिर भी वे बच्चे उस गेम को खेल रहे हैं 1979 in service तो बोओ फिल में चलरही है आज रही है जमाने से बात हो रहा है कि उसको सरकार को बैंन करना चाहिए बैंन करना चाहिए लेकिन सरकार सुने सब्टो जे कोई भी गॉर्णमेंट हों जाती हम्हाना काही जाती है । अभी बात जो पान मुवीज है पॉन पिक्चोस है उनको बैन करने की बात कही गई ती लेकिन फिल अवेलिबल कहां से होता है बच्चों को सबसे बड़ा सवाल तो यह खड़ा होता है लगतार योगी सरकार ये कहती नजर आई थी कि बैन कर दिया गया है जो पिन करेगा उसको आई-पी एड्रस कि बावजूदी बच्चों को मिलते कहां से इस तरह के पिक्चुस कहां से प्रवाइड होते है उनको जब आप बैन करेंगे तभी तो कंट्रोल होगा तो पिक्चर कहां से मिलेंगे वह आज इंटरमेच पे क्या चीज नहीं है हर बच्चे सब के अपने प्राइवेड रू फी Elizabeth एकर्सी से कोई मतलब नहीं है दिन भर मुबाइल चलाते हैं क्या सरकार का स्थे मेया प्राइड होना चाहिए दोनों की गल्तिया आप इस चीज के देखते हैं के जो बच्चों का स्कूल दो साल बंद रहा, बच्चों ने आल-9 पढ़ाई करी हैं, उनको जाधा एक्स्पोजर मिल गया, ओनको सिस्टम मिल गया, ऑनको मुबाइल फोन मिल गया बच्चों के आउटडोर गेम बंदो गया आज के वक्त में बच्चे आउटडोर गेम खेलने के बज़ाय सिस्टम इंटरनेट पे वक्त जादा देते हैं इन सब चीजों को कितना बड़ा जिम्मेदार देखते हैं और कितना इसका एफेक्ट बच्च और शायद छेचे साथ साथ घंटे का जो स्कूल चल रहा है या होमवर्क चल रहे हैं उस दोरान तो एक रियालिटी और वर्चुल वर्ल्ड में जो एक सामन जस्य की स्थिति होनी चाहिए वो कहीं न कहीं खतम हो गई कॉन्फलिक्ट आ गया बच्चे जादा से जादा वर् पेरेंस को ये मालूम है कि भई स्कूल टाइम खतम हो गया तो अब हमारा बच्चा उठेगा और वो बाकी की दीन चर्या में लग जाएगा लेकिन ऐसा सुपरविजन नहीं हो पाता है जिस वजह से बच्चे कंटिन्यूसली अगर स्कूल का प्लाटफॉर्म खतम हुआ तो उसके बाद गेम की वज़े से बैड गए या यूट्यूब के एक्सपोजर की वज़े से बैड गए या इंस्टा रील्स बनाने लगे ये कुछ चीजें आज की डेट में हावी हो गए ये जो दो साल कोविड का पीरियड चला ये प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर था एक स् अच्चे बहुत अच्छे से बहुत टेक सावी हैं उनको मालूम है कि कहां से कौन से प्लाटफॉर्म से हम हिडिन प्लाटफॉर्म से डाउनलोड कर सकते हैं ये एक फाइल और हम इसको इससे एक्सपोज हो सकते हैं तो ये चीजे हां ये जरूर कहूंगी कि अगर कहीं एक सिस्टम होना चाहिए कि अगर ये किसी भी डिवाइस पे डाउनलोड हुआ है तो उसके लिए कारिवाही या उसकी ट्रेसिंग होना बहुत जरूरी है इसके लिए पैरमीटर्स गवर्मेंट को बनाना जरूरी है लेकिन ये कहना बड़ा मुश्किल है कि अगर कोई प्लाट पर वो चीज अवेलिबिल नहीं होगी तो ये आज की जो एक ये मकड़ जाल है इंटरनेट का इसमें नामुम्किन है तो टेक सावी होना अपनी जगे पे अच्छा है लेकिन टेकनोलोजी को अगर हम नेगेटिव धंग से ये हमारा खुद का एक हाईजीन हमें में नेंटे करते हैं और आप मुझे मना कर रहे हैं तो ऐसी चीजों के लिए पेरेंट्स को पहले खुद में डिसिप्लिन लाना होगा घर के परिवेश में जब डिसिप्लिन आएगा बच्चे जो देखेंगे वो एक्जाक्ली वही फॉलो करेंगे तो मुझे लगता है यहां पे ओल ट जगे जगे शिवर लगाए जाएं छोटी छोटी जगाओं पर लगाए जाएं क्योंकि मैं जुविनाइल जस्टिस बोर्ट से जुड़ी हुए हूँ तो मैं ये बात जरूर कहूंगी कि जुविनाइल के जितने केसे जितने मुद्धे हैं उसमें मुबाइल एक बहुत ही जिसको हम नजरणदाज नहीं कर सकते हैं जी बिल्कुल समय की कमी होने के करण नाही दकील जी फाइनल कॉमेंट में आपसे चाहूंगी कि जस तरह से ये घटना सामने आई है आगे इस तरह की कोई गटना ना सामने है किस तरह के कठोर कदम उठाने चाहिए इस तरह की घटनाओं को रोपने के लिए और जो बच्ची हमारे देश का भविस से हैं हमारे देश के रीड की हट्टी हैं उनको मजबूत बनाने के लिए मुझे लगता है इसमें अवेर्नेस की जगा बता रहे हूं कहां कहां आज क्या होता है कि अगर बच्चा छोटा है तो हर माँ बच्चे को मुबाइल दे देती है और मुबाइल बच्चा देखता रहता तब उसी बहाने वो खाना खा लेता है मैं एक रही दस्कियों घर की बात बता रहे हूं मेरे घर ने खुद मैंने देखा है कि माँ बच्चों को मुबाइल पकड़ा देंगी उसमें वो गेम देखते रहेंगे और उसी के साथ साथ वदू तुला देंगी खाना खिला देंगी तो बच्चा खाता है और बिना ही करेंगी और सरकार को स्कूलों में भी अवेरनेस होना चाहिए क्योंकि जो छोटे क्लास से लेकर मैं कहते हुए ट्वेल्ट स्टेंडर तक लगातार बच्चों को इसके लिए अवेर करना होगा कि ये कितना आपके लिए पाइदे मन है और कितना ज़रूरत है कितनी ज़रूरत नहीं है इसकी नुकसान कर सकता है और इसके बगार काम नहीं चलने वाला है माबाप की भी awareness, बच्चों की भी awareness और जो डील कर रहे हैं, hospital है, school है, teacher है, सभी को ये aware करने की ज़रूद है कि आप इसको एक subject मानके जहां भी आप class में लें, कोई भी subject परहा रहे हो लेकिन ये section जरूर लें आप. जी बिल्कुल कहीं ने कि subject को जो मनो विज्ञान से जुड़ा हुआ कोई भी subject जैसे की spoken English important है, PT important है, मुझे लगता है ऐसे classes भी बच्चों के लिए important कर देने चाहिए, जी बिल्कुल कहीं जो तमाम political, मुद्दे और चुनाव जीतने के लिए इतने पैसे अट्रोटीस्मेंट पे खर्च किये जाते हैं, सरकार को कहीं न कहीं अब जरूरत है सक्त कदम उठाने के लिए बच्चों के mental health के लिए, निहान जी एक final comment मैं आपसे चाहूंगे किस तरह से आज जिस तरह से हमारा युआ एक अलग दिशा की और बढ़ता जा रहा है, किस तरह से जरूरत है उसको aware करने की और हिंदुस्तान को एक मजबूत हिंदुस्तान के लिए अपने बच्चों को और अपने बच्चों के भाविस को सुरक्षत रखने के लिए क्या कुछ कटोर कदम उठाने चाहें। देखिए इसमें तीनो स्टेकोल्डर की बात मैं करूंगी, पैरेंट्स का अपनी तरफ से उनको ध्यान देना होगा, बच्चपन से ही बच्चों के अंदर वो वैल्यूज, वो मॉरल्स जो शायद कहीं पीछे चूट गए हैं आज की सदी में, वो फिर से दादा दादी, न से विक्स, हिस्ट्री, जोग्रिफी पढ़ा रहे हैं, उससे कई गुना जादा ये ये लाइफ स्किल्स पढ़ाना बहुत जरूरी है, जहां बच्चे को खुद भी कैसे सर्वाइब करना है दुनिया में, वो सीख पाए, और तीसरा आता है गवर्मेंट के उस पे, तो इंपोर्टिंट प्रॉब्लम बन गई है और बच्चे इस तरह की घटनाओं को अंजाम दे रहे कहीं ने कहीं, अब सही वक्त आ गया है कि देश के भाविष को सुरक्षित करने के लिए, जिस तरह चुनाओं के लिए तमाम पैसे अट्वर्टीजमेंट पे खर्च किये जा अब देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार